नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है India News में। मैं हूं आपके साथ कशिश पांडे। अपने दमदार अभिनय, आवाज और खूबसूरती से सालों से फैंस के दिलों पर राज करने वाली एक्ट्रेस रानी मुखर्जी आज अपना फोर्टी फिफ्थ बर्थडे मना रही हैं। रानी मुखर्जी ने बॉलीवुड इंडस्ट्री में डेब्यू साल 1996 में आई फिल्म राजा की आएगी बारात से किया था। बॉलीवुड एक्ट्रेस रानी मुखर्जी इन दिनों अपनी फिल्म मिसेज चटर्जी वर्सेस नॉर्वे को लेकर काफी ज्यादा सुर्खियों में है। सच्ची घटना पर आधारित इस फिल्म में रानी एक मां का किरदार निभा रही हैं। फिल्म में एक्ट्रेस अपनी पावर पैक परफॉर्मेंस से लोगों का दिल जीत रही हैं। इसी बीच रानी मुखर्जी अपने एक पुराने इंटरव्यू को लेकर सुर्खियों में आ गई हैं। जी हाँ, दरअसल एक इंटरव्यू के दौरान एक्ट्रेस ने अपने जन्म का एक किस्सा सुनाया था, जिसे सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे। आप जानते हैं कि जन्म के समय रानी की अदला बदली एक पंजाबी परिवार के बच्चे से हो गई थी। ये रानी ने एक इंटरव्यू में खुद ही बताया है। ये बात जानकर आपको बड़ा झटका लगा होगा, लेकिन यही सच है। इस बात का खुलासा खुद रानी मुखर्जी ने किया था। एक्ट्रेस ने इंटरव्यू में बताया था कि जब वह पैदा हुई थी तो वह गलती से एक पंजाबी जोड़े के कमरे में पहुंच गई थी। एक्ट्रेस ने बताया था कि जब उनकी मां ने बच्चे को देखा तो वह समझ गई कि वह उनका बच्चा नहीं है। रानी ने बताया था, मेरी मां ने डॉक्टर से कहा कि उनकी बेटी की आंखें भूरी हैं। इसके साथ ही रानी मुखर्जी की मां ने डॉक्टर को उनका बच्चा तलाश करने के लिए कहा गया। बाद में रानी अपनी मां को पंजाबी परिवार के पास मिली थी। इसके साथ ही रानी मुखर्जी ने यह भी खुलासा किया कि जिस पंजाबी परिवार को वह मिली थी, उनके घर आठवीं बार एक बेटी ने जन्म लिया था। एक्ट्रेस ने बताया था कि आज भी उनका परिवार उन्हें मजाक में कहता है कि वह एक पंजाबी हैं और वह गलती से उनके पास आ गई हैं। बता दें कि रानी मुखर्जी फिल्म मेकर राम मुखर्जी की बेटी हैं और उन्होंने यश चोपड़ा के बेटे आदित्य चोपड़ा के साथ सात फेरे लिए हैं। तो इसी तरह की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए India News के साथ।